मातोश्री देवी अहिल्याबाई होलकर की पुण्यतिथि के मौके पर हर साल निकलने वाली पालकी यात्रा इस साल कीर्तिमान बनाएगी, जिसमें लाखों की संख्या में इंदौरवासी शामिल होंगे। इंदौर यानी देवी अहिल्या की नगरी अहिल्या पालकी यात्रा की परंपरा इस साल अलग आकर्षण के साथ निकलेगी। पालकी यात्रा की कमान संभाले वरिष्ठ समाजसेवी अशोक डागा, ida अध्यक्ष शंकर लालवानी और रामस्वरूप मूंदड़ा ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि इस साल माता श्री देवी अहिल्याबाई होलकर की पालकी यात्रा पारंपरिक अंदाज में विशेष आकर्षण के साथ निकाली जाएगी, जिसमें इंदौर की संस्कृति की झलक और होलकर राजवंश के इतिहास का समावेश दिखाई देगा। पवित्र पालकी के पूजन के बाद यात्रा शुरू होगी, जो जनसैलाब के कीर्तिमान के साथ संपन्न होगी।
अब कल जो अहिल्याबाई की दो सौ तेईसवीं पुण्यतिथि हम धूमधाम से मना रहे हैं, सुबह आठ बजे से शाम तक के कार्यक्रम है। सुबह आठ बजे राजबाड़ा पर माल्यार्पण से कार्यक्रम प्रारंभ होगा। उसमें नगर निगम, आईडीए, नगर की अनेक संस्थाएं, लोकसभा की सभापति सुमित्रा महाजन जी सभी उपस्थित रहते हैं, महापौर जी वगैरह सभी रहेंगे। तत्पश्चात गोपाल मंदिर में अभिषेक होता है और उसके बाद इंद्रेश्वर महादेव मंदिर पर अभिषेक रहता है प्रति वर्षानुसार। इसी प्रकार से फिर साढ़े तीन बजे मुख्य समारोह प्रारंभ होगा। उसमें राम शिंदे जी जो महाराष्ट्र के जल संसाधन मंत्री हैं, यशवंत राव जी होलकर बम्बई से पधारेंगे और महादेव जानकर जी मत्स्य पशुपालन मंत्री महाराष्ट्र सरकार हैं, वो पधार रहे हैं। सुमित्रा महाजन जी चूँकि संस्था की अध्यक्ष भी हैं और कहीं पर भी वो अहिल्योत्सव के दिन इंदौर में रहती है, समस्त कार्यक्रम में उपस्थित रहेगी। इसी प्रकार से इस बार ग्रामीण क्षेत्रों में काफ़ी उत्साह है और अनेक स्थानों पर जैसे महू, सांवेर, देपालपुर, अपने बेटमा, कंपेल, ऐसे अनेक कम से कम दस से बारह स्थानों पर अहिल्योत्सव मनाया जा रहा है।
इंदौर विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष शंकर लालवानी के मुताबिक इस साल पालकी यात्रा के मार्ग में थोड़ा बदलाव भी किया गया है, क्योंकि गांधी हॉल के जीर्णोद्धार का काम जारी है। हालांकि इस साल पालकी यात्रा के लिए स्वागत मंचों की संख्या में भी इजाफा किया गया।
देवी अहिल्या जी की पुण्य स्मृति में जो शोभा यात्रा, पालकी यात्रा निकलती है, वह कल शाम को पाँच बजे पालकी यात्रा निकलेगी। इस बार उसका जो स्थान है वो परिवर्तन किया गया है, गांधी हॉल में काम चल रहा है, इसलिए हैप्पी वंडर से ये यात्रा शुरू होगी। और ये हैप्पी वंडर से यात्रा शुरू होकर पाँच बजे नेताजी सुभाष मार्ग जो है वहाँ से होती हुई चिकमंगलूर चौराहे और चिकमंगलूर चौराहे से जेल रोड, जेल रोड से ये एमजी रोड होते हुए मृगनयनी होते हुए कृष्णपुरा छतरी पे जाएगी और कृष्णपुरा छतरी से बाद फिर ये नंदलालपुरा, नंदलालपुरा से जवाहर मार्ग और जवाहर मार्ग से यशवंत रोड और यशवंत रोड से राजवाड़ा, राजवाड़ा पे शोभा यात्रा अहिल्या माता की परिक्रमा करेगी और उसके बाद वो गोपाल मंदिर पर समापन होगा।
न केवल होलकर राजवंश बल्कि पुरातन इंदौर की झलक और इंद्रेश्वर मंदिर में विशेष पूजन के साथ पुण्यतिथि का आयोजन होगा, जिसमें लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन विशेष रूप से मौजूद रहेंगी।
बिल्कुल, इस बार पहले से और ज़्यादा उत्साह है लोगों में। माननीय लोकसभा की अध्यक्षता वो हमारे मार्गदर्शक हैं, उन्होंने बैठकें ली थी और उनके बैठक लेने के बाद शहर के सभी सामाजिक संगठन, व्यापारिक संगठन बहुत सी उत्साह है। मुझे लगता है बहुत ऐतिहासिक कार्यक्रम रहेगा।
अहिल्या पालकी यात्रा पूरे लाव लश्कर के साथ निकाली जाएगी, जो केंद्र बिंदु राजवाड़ा पर जाकर जनसैलाब का कीर्तिमान भी बनाएगी। Bureau report, MP news Indore.